दोस्तों, मान लीजिए डाटा आपके पास इस प्रकार से, आपको करना क्या है कि इस रो के डाटा को आपको सबसे ऊपर ले जाना है और इस रो के डाटा को सबसे नीचे ले जाना है विदाउट एनी कॉपी पेस्ट। तो आप कैसे करोगे? मान लो आपको अगर कॉपी पेस्ट करना रहता तो आप करते क्या, एक नया रो इंसर्ट करते, ठीक है। अब यहाँ से इसको क्या करते, कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर लेते या तो कंट्रोल एक्स से इसको कट कर लेते और यहाँ जाके आप पेस्ट कर देते। अगर मान लीजिए आपको इसके नीचे ले जाना है तो आप क्या करते, इसको कंट्रोल एक्स कर लेते और यहाँ जाके कंट्रोल भी कर देते। ऐसे ही करते आप। और जो भी ब्लैंक बचता लास्ट में, अब उसको इसको राइट क्लिक करते हैं, ऐसे करते और यहाँ से जाके आप डिलीट रो कर देते हैं। इसी प्रकार करते हैं आप। क्या आपको नहीं लगता ये बहुत लेंदी प्रोसेस है? जो काम चुटकियों में हो सकता है उसके लिए इतना मेहनत क्यों करें? तो चलिए आज मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। पर इससे पहले हमेशा की तरह एक छोटा सा रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आपको कभी भी MS-Word के टेबल में डाटा मूव करना हो तो आपको हमेशा एक की कॉम्बिनेशन याद करना होगा, जो कि है अल्ट की प्लस शिफ्ट की प्लस एरो की। यह की कॉम्बिनेशन आप याद रखिए, आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले आप डाटा को सेलेक्ट कीजिए जिसको आप मूव करना चाहते हैं, जिस रो को आप मूव करना चाहते हैं, चाहे एक रो हो या एक से ज़्यादा रो हो, आप जितना रो को मूव करना चाहते हैं उतने रो को सेलेक्ट कीजिए। मान लीजिए मैं एक रो को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से अल्ट शिफ्ट और अप एरो करता हूँ। मैं ऊपर ले जाना चाहता हूँ तो इसको ऊपर ले जाता हूँ, ठीक है, ऊपर चला गया। मान लीजिए आप पाँच नंबर वाले रो को नीचे लाना चाहते हैं तो आप अल्ट शिफ्ट और डाउन एरो कीजिए, वो नीचे आ जाएगा। मान लीजिए आप एक से ज़्यादा को मूव करना चाहते हैं तो मान लीजिए मैं यहाँ से ये तीनों रो को ऊपर मूव करना चाहता हूँ, सबसे ऊपर ले जाना चाहता हूँ, तो अल्ट शिफ्ट प्रेस करूँगा और अप एरो, तो देखिए तीनों रो ऊपर जा रहे हैं, जा रहे हैं। तो देखिए डाटा को हम लोग कितनी आसानी से अप एंड डाउन, मतलब कि ऊपर मूव कर सकते हैं, नीचे मूव कर सकते हैं, आप जहाँ चाहे वहाँ मूव कर सकते हैं। आई होप ये जानकारी आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दे, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।